डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग class 9th के लिए, नाइन्थ क्लास के लिए, class 9th के लिए मैथ सब्जेक्ट को पढ़ना शुरू करते हैं। जो भी स्टूडेंट्स CBSE से इस बार नाइन्थ में गए होंगे उनके लिए ये सबसे इम्पोर्टेंट चैनल, इम्पोर्टेंट वीडियोस है, जिस पे आपको इस लॉकडाउन में हर डे पर डे अगर बोले तो रेगुलर वीडियोस अपलोड की जा रही है। और जो हम लोग चैप्टर चल रहे थे चैप्टर नंबर 1, तो अब चैप्टर नंबर 1 में जो हम लोग कंप्लीट किए हुए हैं एक्सरसाइज 1.4 तक के क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम लोग एक्सरसाइज 1.5 के लिए सबसे पहले कुछ थ्योरी में सीखेंगे कि हमें कुछ फार्मूला, कुछ हमें फार्मूला या फिर कुछ उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पहले हम लोग एग्जाम्पल के तौर पे थ्योरी के रूप में हमें करना होगा। Then हमें एक्सरसाइज में जो क्वेश्चन मिलेगा उसमें हम लोग आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग जो टॉपिक सीखेंगे, सबसे पहला जो टॉपिक होगा operation, operation on real number, ठीक है, यानी कि रियल नंबर का ऑपरेशन हम लोग कैसे करेंगे, ठीक है, ऑपरेशन ऑन रियल नंबर। अब ऑपरेशन ऑन रियल नंबर में हम लोग क्या-क्या सीखने वाले हैं, तो इसके, इस टॉपिक्स के तहत रियल नंबर तो जानते हैं ना, रियल नंबर किसको कहते हैं, जिसमें रेशनल नंबर भी आता हो, जिसमें इरेशनल नंबर भी आता हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसी को ना बोलते हैं हम लोग रियल नंबर। अगर कोई पूछ दिया कि रियल नंबर क्या है या फिर इसके बारे में आप बताइए, तो हम इसका एग्जाम्पल एक रेशनल नंबर का भी दे सकते हैं और इरेशनल का भी दे सकते हैं। यानी कुल मिलाकर हम ये बोलना चाह रहे हैं कि जो रियल नंबर होता है वो क्या होता है, तो रेशनल एंड इरेशनल। जी हाँ, इरेशनल जान रहे ना, रेशनल और इरेशनल दोनों का क्या है, कॉम्बिनेशन है, ठीक है, रेशनल और इरेशनल का कॉम्बिनेशन है जिसको हम लोग बोलते हैं रियल नंबर। अब रेशनल किसको कहते हैं, तो रेशनल के बारे में हम लोग पढ़े हुए हैं कि रेशनल नंबर जो होता है उसको हम लोग किस फॉर्म में बोलते हैं, तो P बटा Q के फॉर्म में। यानी कि जो रेशनल नंबर होता है वो क्या होता है, P by Q के फॉर्म में होता है। जबकि इरेशनल नंबर जो होता है वो p by Q के फॉर्म में नहीं होता है, ठीक है। और जहाँ तक सवाल है इरेशनल नंबर का, तो रूट में भी वैसी नंबर होती है जिसका पूरा पूरा स्क्वायर रूट नहीं निकलता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इरेशनल नंबर, ठीक है। तो रियल नंबर में रेशनल और इरेशनल दोनों आता है। तो अब हम लोग उसी का ऑपरेशन सीख रहे हैं। ऑपरेशन का मतलब क्या हुआ? ऑपरेशन का मतलब हुआ कि अगर कोई भी रियल नंबर हो, यानी कि रेशनल हो इरेशनल हो, तो उसको अगर सम करते हैं तो रिजल्ट क्या आता है, अगर सबस्ट्रैक्ट करते हैं तो रिजल्ट क्या आता है। तो ज़रा उन्हीं चीज़ों पर हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। अगर ये चीज़ अगर आपको समझ आ गया तो कोई भी चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसका नंबर वन रूल्स है ये सब, ऑपरेशन ऑन रियल नंबर का कुछ रूल्स है। पहला रूल्स ये है कि कोई भी रेशनल नंबर रहेगा, कोई भी रेशनल नंबर रहेगा, ठीक है। रेशनल को अगर रेशनल के साथ अगर हम लोग ऐड करते हैं तो रेशनल रेशनल को ऐड करने से क्या मिलता है, हमेशा रेशनल मिलता है। ये चीज़ें आपको याद रहना चाहिए। रेशनल और रेशनल का जो ऐड होता है वो हमेशा क्या होता है, रेशनल होता है। अगर दूसरा सवाल ये बोले कि रेशनल रेशनल और प्लस इरेशनल रहेगा तब क्या रिजल्ट होंगी, तो आपको इन चीज़ों को थोड़ा सा याद करना पड़ेगा कि रेशनल और इरेशनल का जो ऐड होगा वो क्या होगा, तो हमेशा इरेशनल होगा, ठीक है। रेशनल में इरेशनल अगर ऐड हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, इरेशनल। उसी तरीके से तीसरा जो है, अगर हम लोग रेशनल का रेशनल में से माइनस करते हैं, जैसे रेशनल माइनस रेशनल, तब क्या होगा, तब भी रेशनल में से अगर रेशनल को घटाएंगे तब भी क्या बनेगा, तो हमेशा रेशनल ही बनता है, ठीक है। यानी कि कुल मिलाकर हम ये देखना चाह रहे हैं कि ये कुछ ना कुछ हमें रूल्स है और हमें याद करने की ज़रूरत है। अच्छा, रेशनल में से रेशनल को घटाते हैं तो क्या मिलता है, हमेशा रेशनल मिलता है। अगर अगला चौथा रूल्स का बात करें तो अगर रेशनल में से इरेशनल को घटाते हैं, इरेशनल को घटाते हैं तो क्या मिलता है? हमेशा इरेशनल मिलता है, इरेशनल, ठीक है। या फिर आप ये बोलें कि पहले सर इरेशनल नंबर रहेगा और बाद में रेशनल नंबर रहेगा, तब घटाने पे क्या होगा, मतलब कि इरेशनल माइनस रेशनल, देख पा रहे होंगे, यानी कि इरेशनल में से अगर रेशनल को घटाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, तब पर भी हमें इरेशनल ही मिलेगा, देख पा रहे होंगे। तो रेशनल और रेशनल का जोड़ या रेशनल रेशनल का घटाव ही हमेशा रेशनल होता है। अदरवाइज रेशनल के साथ साथ कोई अगर इरेशनल नंबर आ जाए, सॉरी, तो अगर रेशनल नंबर के साथ साथ कोई अगर इरेशनल नंबर आ जाए तब हम लोग उसको क्या बोलते हैं, तब उसको हम लोग उसका जो जोड़ घटाव होगा यानी कि ऐड होगा या सब सबस्ट्रैक्ट होगा, वो हमेशा क्या होगा, इरेशनल होगा। अब जरा प्लस माइनस का बात करते करते हम लोग चलते हैं मल्टीप्लाई पे। तो मल्टीप्लाई का भी कुछ रूल नियम है जिसको आपको जानना चाहिए। छठा सवाल कुछ इस तरीके का है। अगर मान लिया रेशनल का रेशनल है और इसको रेशनल के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, इन चीज़ों को आप ज़रूर नोट कीजिएगा क्योंकि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। अगर आप इन चीज़ों को नहीं समझ पाएंगे तो आप, आपको फिर एक्सरसाइज में प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो इन चीज़ों को हम बताने के लिए ही आपको ये रूल्स नियम दे रहे हैं, अदरवाइज ये बुक में कोई रूल्स नियम नहीं दिया हुआ है, ठीक है। तो रेशनल और रेशनल का मल्टीप्लाई क्या होता है, हमेशा रेशनल होता है, ठीक है। अगर सतवां सवाल का बोला जाए, सतवां रूल, अगर मान लिया जाए ये रेशनल है, ठीक है, और इसको इरेशनल से मल्टीप्लाई किया जाए, जैसे सॉरी इरेशनल, इरेशनल, तो रेशनल और इरेशनल, रेशनल रहे और इरेशनल, ये सब का मल्टीप्लाई क्या होता है हमेशा, रेशनल और इरेशनल का जो मल्टीप्लाई होता है इरेशनल होता है, ठीक है। अच्छा, जरा डिवाइड का भी बात कर लेते हैं नाइन नंबर में कि रेशनल और का डिवाइड रेशनल के साथ रहेगा तभी ये बन पाएगा रेशनल। अदरवाइज रेशनल में रेशनल में डिवाइड अगर इरेशनल से करें, ठीक है, रेशनल में अगर इरेशनल से डिवाइड करें तो क्या बनने वाला है, इरेशनल बनने वाला है। या फिर ये बोले कि अगर मान लिया सर ऐसा नहीं होता, पहले इरेशनल होता, इरेशनल डिवाइडेड तब रेशनल होता, तब क्या करते, तब पर भी हमें ये इरेशनल ही होता। समझ रहे हैं आप इन चीज़ों को अच्छे से? यानी हम ये बताना चाह रहे हैं कि अगर कोई रेशनल नंबर होगा तो उसका जोड़ यानी कि ऐड रेशनल होगा। रेशनल और इरेशनल का प्लस इरेशनल होता है, रेशनल और रेशनल का माइनस रेशनल होता है, और रेशनल और इरेशनल का माइनस इरेशनल ही होता है। यानी कि कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो सबसे अच्छा ट्रिक यहाँ ये हुआ कि अगर रेशनल रेशनल रहेगा, चाहे वो प्लस में रहे, माइनस में रहे, मल्टीप्लाई में रहे, डिवाइड में रहे, तभी हम उसको रेशनल बोलेंगे। अदरवाइज एक रेशनल रहे और एक इरेशनल रहे, समझ पा रहे होंगे। अगर एक ठो अगर रेशनल रहे, एक ठो रेशनल रहे और एक ठो इरेशनल रहे, तो हम लोग उसका प्लस माइनस को हम लोग क्या करते हैं, इरेशनल बना देते हैं, ठीक है। यानी कि कोई एक ठो रेशनल रहेगा, अगर एक ठो कोई इरेशनल रहेगा तो हम लोग उसको इरेशनल ही बोल देंगे, ठीक है। यानी कि कोई एक ठो रहेगा, कोई ज़रूरी नहीं है कि आ, मतलब दोनों इरेशनल ही हो। अच्छा, एक चीज़ आप पूछना ये भूल गए होंगे या फिर हम बताना ये भूल रहे हैं कि अगर सर ऐसा कुछ होता, कैसा भाई, कि मान लिया इरेशनल और इरेशनल का सम रहता, जैसे इरेशनल प्लस इरेशनल, ठीक है, तो इरेशनल इरेशनल का प्लस क्या होता है, इरेशनल होता है, ठीक है, ये हमेशा होता है। और अगर बात किया जाए नेक्स्ट क्वेश्चन में लिख लीजिएगा इरेशनल माइनस इरेशनल, तब पर भी क्या होता है, इरेशनल ही होता है, ठीक है। इरेशनल और इरेशनल का मल्टीप्लाई हमेशा क्या होता है, इरेशनल ही होता है। लेकिन इसका मल्टीप्लाई और डिवाइड में कुछ नहीं कहा जा सकता है, यानी कि इरेशनल और इरेशनल का मल्टीप्लाई वो रेशनल भी हो सकता है और इरेशनल भी हो सकता है, इसीलिए इरेशनल इरेशनल का मल्टीप्लाई और डिवाइड का कोई रूल नहीं है। तो आप इन चीज़ों को गौर करते हुए आप हम आप जो है डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा नंबर रेशनल है और कौन सा नंबर इरेशनल है। ज़रा हम कुछ एग्जाम्पल आपके सामने रखते हैं, इतना चीज़ अच्छे से नोट कर लीजिएगा। उसके बाद आपके सामने हम एक क्वेश्चंस के तौर पे, एक एग्जाम्पल्स के तौर पे क्वेश्चंस ला रहे हैं, जैसे कुछ इस तरीके से। जैसे मान लिया एग्जाम्पल में क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन यही है कि आपको चुनना है कि कौन रेशनल है और कौन इरेशनल है, ठीक है। आपको चुनना है कि कौन इरेशनल है और कौन रेशनल है। चलिए, पहला कुछ इस तरीके से है, रूट फाइव माइनस टू। आपको बताना है कि ये जो नंबर है ये क्या है, रेशनल है या इरेशनल है या क्या है। आप देख पा रहे होंगे, आप पहचानिए कि रूट फाइव क्या है, रूट फाइव स्पेशल पहचानिए। तो रूट फाइव जो है एक इरेशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि इसका पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकल सकता है, तो ये एक इरेशनल नंबर है। और ये टू क्या है? तो टू एक रेशनल नंबर है। तो जब हम लोग जानते हैं ना कि इरेशनल में से अगर रेशनल को घटाते हैं, इरेशनल में से अगर रेशनल को घटाते हैं तो क्या बनता है हमें? इरेशनल बनता है। इसलिए ये जो नंबर है ये क्या है? इरेशनल नंबर है। यानी कि बहुत आसानी से हम लोग पहचान सकते हैं। चलिए दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। अगर मान लिया ऐसे रहेगा two root two into four, ठीक है। यहाँ पे पहचानने के लिए बोलेगा कि आप यहाँ पे पहचानिए कि ये जो नंबर है ये कौन सा नंबर है, रेशनल है या इरेशनल है। सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए टू है और रूट टू है, तो टू एक क्या है, रेशनल है, और रूट टू क्या है, इरेशनल है। क्यों? क्योंकि आ, इसका पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकलता, स्क्वायर रूट नहीं निकलता है, रूट टू का पूरा पूरा स्क्वायर रूट नहीं निकलता है, तो रूट टू इरेशनल नंबर है और टू रेशनल नंबर है। तो रेशनल और इरेशनल का मल्टीप्लाई क्या होता है, इरेशनल, तो ये तो पूरा बन जाएगा इरेशनल, और इरेशनल को फिर से अगर रेशनल से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ क्या बन जाएगा, सॉरी हाँ ठीक तो था इरेशनल। उसी के उसी तरीके से तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां और दसवां। आपको डियर स्टूडेंट्स करना क्या है, हम जो एग्जाम्पल में कुछ क्वेश्चन दे रहे हैं उसको आपको होमवर्क्स के तौर पे इस डब्ल्यू के टॉप्स पे आपको इन सारे क्वेश्चन को पहचान करना है कि कौन रियल नंबर है, कौन सॉरी कौन रेशनल नंबर है और कौन इरेशनल नंबर है।
और इन चीज़ों को बनाकर ग्रुप में ज़रूर से ज़रूर सेंड करना है। जैसे पहला क्वेश्चन है four minus three root two, six plus four, zero minus root eight, three minus root nine, four plus root पच्चीस, तेरह माइनस रूट छः, root five minus root two, root six plus root four. आप इन सारे क्वेश्चंस को ज़रूर से ज़रूर बनाइएगा, रेशनल और इरेशनल चुनने का प्रयास कीजिएगा। जहाँ कहीं भी गलती होगा तो हम चूँकि आपके साथ हैं तो कहीं से भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, तो आप इन चीज़ों को ज़रूर से ज़रूर बनाइए। तो अब आइए हम लोग इसके आगे कुछ फार्मूला को पढ़ते हैं। फार्मूला या फिर बोल सकते हैं रूल्स है, फार्मूला या फिर बोल सकते हैं कि रूल्स है। अब क्या-क्या रूल्स है ज़रा उन चीज़ों को हम लोग समझेंगे, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि फार्मूला या रूल्स लिखे हैं। तो पहला ये फार्मूला या रूल्स समझिए कि अगर रूट के अंदर कोई भी दो नंबर है, जैसे मान लिया ए है और इनटू में बी है, ठीक है, तो हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, रूट में अलग-अलग तोड़ सकते हैं। जैसे कि root A into root B, ठीक है। ज़रूरत पड़ने पे, ज़रूरत पड़ने पे हम लोग इसको इस तरीके से ब्रेक कर सकते हैं अगर गुना रहेगा तब, ठीक है। वैसे ही डियर स्टूडेंट्स आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि अगर रूट में ए बटा बी रहेगा, रूट अंडर में ए बटा बी रहेगा, तो इसको हम लोग भी तोड़ सकते हैं रूट में ए और बटा में रूट में बी, ठीक है। यानी कि जब गुना में रहता है तो हम लोग अलग-अलग तोड़ सकते हैं, जब भागा में रहेगा तो हम लोग अलग-अलग ऊपर नीचे तोड़ सकते हैं। लेकिन डियर स्टूडेंट्स अगर हमें रूट के अंदर में अगर a plus B रहेगा तो आप कभी नहीं तोड़िएगा root under A plus root under B, ये कभी नहीं होता, इसलिए हम लोग इसको ऐसा नहीं लिख सकते हैं, ठीक है। ये बातों आपको ध्यान देना चाहिए। उसी तरीके से हम ये बोलें कि रूट में अगर a minus B रहेगा तो हम लोग इसको root A minus root B नहीं लिख सकते हैं, यानी कि रूट के अंदर में जो चीज़ें रहती है, ठीक है, जो चीज़ें रहती है उसको हम लोग किस में अलग-अलग तोड़ सकते हैं, तो जब इनटू में रहे या फिर डिवाइड में रहे, लेकिन अगर ऐसा रहेगा तो आप कभी भी ऐसा काम नहीं कीजिएगा। ऐसा मैथ का रूल्स नियम में नहीं बोलता है। आप इसको अलग-अलग तभी कर सकते हैं जब इंटू में रहेगा तब अलग-अलग कर सकते हैं, या फिर डिवाइड में रहेगा तब हम लोग इसको अलग-अलग कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अब ज़रा हम बात करते हैं कि इसका उल्टा भी सही है। अगर रूट में ए रूट में बी रहेगा, जैसे ए बी का मतलब आप समझ नहीं रहे हैं, जैसे मान लिया रूट में रहेगा चार गुना पाँच, ठीक है, तो इसको हम लोग अलग-अलग रूट चार और रूट पाँच को अलग-अलग कर सकते हैं, ठीक है। उसी तरीके से रूट अंडर अगर सात रहे और रूट अंडर तीन रहे तो हम दोनों को मिला भी सकते हैं, रूट अंडर सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन लिख सकते हैं, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल के तौर पे हम इधर बता दिए, तो इधर नोट नहीं कीजिएगा, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसको ज़रूर नोट करना है, ठीक है, ताकि ये चीज़ें इम्पोर्टेंट होती है। अच्छा, फिर हम लोग बात कर लेते हैं पांचवा रूल्स का। पांचवा को रूल्स क्या बोलता है कि हमेशा रूट ए में रहे प्लस रूट बी में रहे और रूट ए माइनस में रूट बी रहे, तब हम इसको लिख सकते हैं ए माइनस बी, ठीक है। Root A plus B root B रहे और ब्रैकेट रहे, ब्रैकेट का मतलब यहाँ क्या समझना होता है, मल्टीप्लाई समझना होता है। Root A minus root B रहे तब हम इसको क्या बोल सकते हैं, ए माइनस बी, ठीक है। नेक्स्ट छठा नंबर, अगर मान लिया कि सवाल ऐसा रहेगा ए प्लस रूट बी और इंटू रहेगा ए माइनस रूट बी, ठीक है, यानी कि ऐसा कुछ सवाल रहेगा A plus root B into A minus root B, तब हम इसको कैसे लिख सकते हैं, तो ए और ए का मल्टीपल करके A square minus root B और रूट बी का सिर्फ बी ले सकते हैं। आपको एक और रूट चीज़ जानना चाहिए, क्या जानना चाहिए कि रूट में अगर ए रहे और रूट में ए रहे तो हम इसको सिर्फ ए लिखते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लिया कि यहाँ पे एग्जाम्पल देते हैं, रूट तीन है गुना रूट तीन है तो हम इसको सिर्फ तीन लिख सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स क्यों लिख रहे हैं, जैसे मान लिया रूट पाँच है और रूट पाँच है, तो अभी बोला ना कि रूट के अंदर अगर अलग अलग रहेगा तो रूट के अंदर इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट फाइव, इसीलिए यहाँ पे स्क्वायर रूट हट जाता है, ठीक है। तो रूट ए और रूट ए मिलने से ए बनता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग सीखते हैं रूल नंबर एट।
रूल नंबर एट क्या बोलता है? रूल नंबर एट ये बोलता है कि अगर मान लिया रूट ए रहे प्लस रूट बी रहे और ब्रैकेट रहे, फिर रहे root C plus root D, इतना सारा चीज़ रहे, ठीक है, तब हम लोग कैसे करेंगे? तो इसका करने का जो रूल है वो क्या है, तो is equal to root A को जब रूट बी के साथ करेंगे, रूट ए को सॉरी यहाँ पे देख पा रहे होंगे, रूट ए को जब रूट सी के साथ करेंगे तो रूट ए रूट सी बनेगा, ठीक है, और इसी रूट ए को रूट डी के साथ करेंगे तो क्या बनेगा, root A into root D, ठीक है, और इसी रूट बी को रूट सी के साथ करेंगे तब क्या बनेगा, plus root B into root C, ठीक है, और इसी रूट बी को रूट डी के साथ करेंगे तो क्या बनेगा, root B into root D. तो इस तरीके से हम लोगों का बनेगा अगर प्लस और दोनों प्लस में रहे, जैसे रूट ए रहे रूट बी रहे फिर इंटू रहे root C plus root D रहे, तो हम लोग ऐसे मल्टीपल कर सकते हैं। अच्छा, फिर आते हैं एक नवा नंबर पे। अगर मान लिया कि ऐसा कुछ सवाल रहे, root A plus root B का होल स्क्वायर, ठीक है, अगर ऐसा सवाल रहे root A plus root B का होल स्क्वायर, तो इसका क्या बनेगा, A square plus two root A root B, क्योंकि रूट ए रूट बी दोनों है, तो two root A two root B plus plus B, और स्क्वायर नहीं होगा यहाँ पे डियर फ्रेंड्स, स्क्वायर गलती से लिखा गया, A plus two root A two two root A root B plus B. तो इस तरीके से हम लोग इसका इस फार्मूले पे कोई भी क्वेश्चन को तोड़ सकते हैं। जैसे मान लिया कि क्वेश्चन दे दिया, एक एग्जाम्पल के तौर पे क्वेश्चन ले रहे हैं, जैसे root two plus root one, ठीक है, को इंटू करना रहेगा root two minus root one, ठीक है, ऐसा कुछ क्वेश्चन दे दिया, तब हम लोग इसको कैसे करेंगे, तो root two plus root one into root two minus root one, तो यही वाला पे फार्मूला पे ना रूट ए, तो रूट ए के जगह रूट टू है प्लस रूट बी, तो प्लस रूट बी के जगह रूट वन है, और root A minus root B, तो root two minus root one, तो ए माइनस बी, तो ए के जगह पे कितना है टू, माइनस बी के जगह पे वन, तो दो में से एक गया एक आंसर। तो इस तरीके से हम लोग को अगर फार्मूला याद रहेगा, देख पा रहे होंगे टोटल लगभग नौ फार्मूला है और इन फार्मूले को आपको याद कर लेना है अच्छे तरीके से, क्योंकि ये चीज़ें याद रहेगी तो हम लोगों को एक्सरसाइज में कभी से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो मुझे उम्मीद है कि आप ज़रूर इन फार्मूला को, इन रूल्स को ज़रूर याद कीजिएगा, क्योंकि आपके सामने तो हम हैं नहीं कि ये सारे फार्मूला को क्लास की तरह सुन सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा कि घर में कोई भी होंगे पढ़े या फिर छोटे भाई बहन, बड़े भाई बहन जो इस फार्मूला को सुन सकते हैं, तो आप उनसे ज़रूर सुनवाइए, तो कि आके आपके अंदर जो एनर्जी है ना वो खुद से रिलीज होती है पढ़ने के लिए, पढ़ने के प्रति ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक होंगे आप इन चीज़ों को लेकर। तो मेरा कहने का मतलब कि आप इन चीज़ों को ज़रूर याद रखिए। तो फिर अगले क्लास में हम लोग एक्सरसाइज 1.5 के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आज के लिए इतना ही, आज के क्लास को यहीं तक ख़त्म करते हैं, फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक धन्यवाद।